नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, भारत सरकार द्वारा महिलाओं के बैंक अकाउंट में पाँच पाँच हजार रुपया सीधे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जा रहा है। इस पैसा को वापस करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में दिया जा रहा है और आवेदन करने के लिए इधर उधर कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। घर बैठे अपना मोबाइल लैपटॉप के माध्यम से सिर्फ पाँच मिनट में आप आवेदन कर सकते हैं। तो कैसे आवेदन करना है, कैसे अप्लाई करना है, क्या इसका प्रोसेस है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है, सारा कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है pmmvy.wcd.gov.in। इस प्रकार से टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। इस स्कीम में अभी तक कितने लोग आवेदन किए हैं, कितने लोग अप्लाई किए हैं, इस प्रकार से यहाँ पे देखिए काउंट करके बताया गया है। और अभी तक कितने लोग को पैसा मिला है, इस प्रकार से यहाँ पे देखिए काउंट करके बताया गया है। तो इस योजना में अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सिटीजन लॉगिन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। इस पेज में अपना फुल नेम टाइप करना है, यहाँ पे अपना स्टेट के नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे एरिया को सिलेक्ट करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो रूरल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अर्बन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे ब्लॉक के नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे विलेज के नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे बेनिफिशियरी के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है सिलेक्ट करना है। उसके बाद क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले क्रिएट कर लेना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से आप लॉगिन हो जाते हैं और लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा थ्री लाइन के ऑप्शन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाटा एंट्री के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस प्रकार के एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। इस फॉर्म को फिलअप करते समय आपको मिस्टेक से भी गलती नहीं करना है, वरना आपको पाँच हज़ार रुपया का बेनिफिट नहीं मिलेगा।
कैसे इस फॉर्म को फिलअप करना है सारा कुछ इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए पूछा गया है कि अगर आप आते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट और या फिर पीएसयू से अगर आप आते हैं तो आपको क्या करना है, यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना। अगर नहीं आते हैं तो यहाँ पे क्या करना है, नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ पे यस को सिलेक्ट करते हैं तो इस योजना का आप बेनिफिट नहीं उठा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि जो आप आवेदन कर रहे हैं फर्स्ट चाइल्ड के लिए या फिर सेकेंड गर्ल चाइल्ड के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे सही से समझ लेते हैं क्या इसका प्रोसेस है और कौन सा स्कीम है। चलिए सबसे पहले इसके बारे में हम जान लेते हैं, उसके बाद फिर हम आवेदन करके दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना और यहाँ पे देखिए बताया गया कि आवेदन करना हुआ आसान। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये योजना किन लोगों को बेनिफिट मिलने वाला है। तो यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया है कि पहली बार माँ बनने वाली गर्भवती महिलाओं को मिलेगा पाँच हजार रुपया। तो अगर आप एक गर्भवती महिला हैं तो फिर आप गवर्नमेंट से पाँच हजार रुपया का बेनिफिट उठा सकते हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया है कैसे आपको पाँच हजार रुपया का बेनिफिट दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पहला स्टेप में बताया गया है कि गर्भावस्था पंजीकरण कराने एवं कम से कम एक बार प्रसव पूर्ण जांच कराने के बाद आपके बैंक अकाउंट में तीन हजार रुपया ट्रांसफर किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए बताया गया है कि नवजात शिशु का जन्म पंजीकरण एवं पहले चरण का टीकाकरण कराने के बाद फिर आपके बैंक अकाउंट में दो हज़ार रुपया की राशि ट्रांसफर किया जाएगा। यानी टोटल जो है कि पाँच हज़ार रुपया आपके बैंक अकाउंट में मिलने वाला है अगर आप पहली बार माँ बनती हैं तो। यही अगर आप दूसरी बार माँ बनती हैं और अगर आप शिशु कन्या को अगर आप जन्म देते हैं तो यहाँ पे देखिए छः हज़ार रुपये का बेनिफिट मिलने वाला है और ये एक ही इंस्टॉलमेंट में आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। इसमें कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, तो यहाँ पे देखिए पात्र लाभुक का यहाँ पे डिटेल्स देखने के लिए मिल जाता है कि आपके पास इसमें से अगर कोई भी एक डॉक्यूमेंट है तो इस योजना में आप आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम फर्स्ट चाइल्ड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि जो आप बच्चा को जन्म दे रहे हैं वो कितने नंबर पे होने वाले हैं। तो अगर आपका पहले से ऑलरेडी अगर आपका एक बच्चा है तो यहाँ पे एक सिलेक्ट करना है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं, गर्भवती हैं, अभी बच्चा को जन्म नहीं दिए हैं तो आपको क्या करना है, जीरो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा बॉक्स, बॉक्स पे टिक आउट करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे अपना फुल नेम को टाइप करना है, जो आपका आधार कार्ड पे नाम होगा वही सेम नाम को यहाँ पे टाइप करना, आधार नंबर को टाइप करना, डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, कितना आपका एज हो रहा है यहाँ पे ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। यहाँ पे कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है। यहाँ पे जो अपने मोबाइल नंबर को टाइप किए हैं ये किसका है, यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा। अगर खुद का है तो सेल्फ को सिलेक्ट करना है। उसके बाद अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी प्रूफ डॉक्यूमेंट को सबसे पहले सिलेक्ट करना है। तो चलिए हम सिलेक्ट डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट का पूरा लिस्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। इसमें से जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट होगा एक डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम ई श्रम कार्ड को सिलेक्ट कर लिए हैं। अब यहाँ पे ई श्रम कार्ड नंबर को टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। अब यहाँ पे सबसे पहले एमसीपी कार्ड डिटेल्स का डिटेल्स यहाँ पे आपको देना होगा। तो एमसीपी कार्ड डिटेल्स क्या होता है, चलिए सबसे पहले इसके बारे में भी हम जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरे पास एमसीपी कार्ड है और एक कार्ड जो है कि आंगनबाड़ी के थ्रू से बनाया जाता है और इसी कार्ड में जो है कि पूरा डिटेल्स आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे जो भी डिटेल्स आपसे मांगा जा रहा है उसी कार्ड में डिटेल्स दिया हुआ है, यहाँ पे आपको दे देना है। अगर उस कार्ड में डिटेल्स नहीं है तो फिर आंगनबाड़ी में जाकर आप जो है कि ले सकते हैं और यहाँ पे फिलअप कर देना है। उसके बाद अब यहाँ पे अपना प्रेजेंट एड्रेस को फिलअप कर देना है। यहाँ पे सबसे पहले अपना आंगनबाड़ी को सिलेक्ट करना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से सबमिट सक्सेसफुली हो जाता है। फिर जैसे आप ये दो स्टेप को कंप्लीट कर लेते हैं तो फिर आपके बैंक अकाउंट में पाँच हज़ार रुपये की राशि ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप जो हैं कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में आवेदन करके आप गवर्नमेंट से पाँच हज़ार रुपये का Benefit ले सकते हैं।